सुए गई जार कैसे हैं आप सभी लोग तो स्वागेता आप सभी लोग का 211 की पहली सांदार्श वहाँ है वैसे आज दो तारिख है एक तारिख में वीडियो बनाया ही नहीं था तो आज ही आप सभी लोग को हैपी नियूर बोलता हूँ हैपी नियूर 2021 और उमीद आपका य जैसे कुछ फ्लक्स स्मार्टफून भी लाउंच होने वाले हैं जैसे कि S21 लेकिन हम सरी 20,000 के रेंज में ही बात करने वाला है तो सबसे पहले यार जो डेट कनफाम हो चुकी है मी टेन आई जो की आपको नोट नाइन प्रो 5G का रिब्रेंडेड वर्जन होने वाला है जो तीन स्मार्टफून है जो आपको जनवरी में लाउंच होंगे सबसे पहले बजट में M12 होने वाला है उसके बाद आपको एक F-series में होने वाला है जो कि F-62 बताया ज़रा है और एक आपको A-series में होने वाला है जो कि A-32 बताया ज़रा है क्योंकि यह फोन BIS के पर काफ़ी जदे एक्साइटेड हूं और बहुत समय के बाद कुछ अच्छा लाउंच करने वाला है लावा का एक फोन लाउंच होने वाला है साथ जनवरी को डेट कन्फर्म हो चुकी है और उसको लेकर बहुत जदा हाइप हो चुकी है लावा कह रहा है कि हम ऐसा फोन चेंजर फोन होने वाला है और इसको लेके साथ मैं काफी जदा एक्साइटिड हूं इस फोन का भी तक ना नाम के लिए रहे हैं इसके बार में और कुछ डिटेल निकल के आई है सब अभी तक बहुती सिक्रेट है तो बाकी देखते हैं लावा क्या धमाका करता है साथ जनवरी में अगले स्पार्टोन की बात करें तो इंडिया के दो दूसरे ब्रैंड है माइक्रो मैक्रो मैक्स का दोस्तों इन नोट वन और इन वन बी करके दो फोन आ चुके हैं अब इसका एक सक्सेसर और आने वाला है जो इन नोट वन प्रो के नाम से साथ बताया जा रहा है और यह फोन आपको जनवरी में ही देखने को मिलना वाल आ इस की ब्रीज में हैब और आपको 10,000 के रेंज में मतलब करता है X7 और X7 Pro दो फून आने वाले हैं इसके परवे मैंने काफी सारी वीडियो बनाई हुई है इसकी इंडिया लॉंच कंफर्म नहीं हुए लेकिन 10 तारीक के बताई जा रही है अंदर इसकी इंडिया लॉंच हो सकती है तो बाकी देखते हैं मतलब जनवरी में फोन तो ड हो सकता है फोन जवर्दस्त सांदार होने वाला है एक सो बी सर्जवाली एमुलेट डिस्प्ले हटाउजन प्लस मीडिया टेक का चिपसेट दूनू 5G होंगे धमाकेदार फोन होने वाला है पैस्ट वाट की फास्ट चार्जिंग तो एक सेवन स्रीज वाली है जो आपको ज देहने को मिलने वाला है चैनल सस्काइब कर सकते है बाकी मेन एक नए चैनल शूरू किया है अगर तो-बताद डिस्क्रिप्सन में एक उस चैनल का लिंक दे दूँगाई